नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है FREE KI PATHSHALAA में। जैसा कि इस चैनल पे आपको उत्तर प्रदेश तथा सेंट्रल गवर्नमेंट से रिलेटेड जो भी वैकेंसीज आती हैं उसके बारे में जो भी इम्पोर्टेंट न्यूज आती है वो खबरें मैं आप तक वीडियो के माध्यम से पहुंचाता रहता हूं। जैसे कि क्या लास्ट डेट रहेगी, क्या कट ऑफ रहेगा, उस भर्ती का जो भी इतिहास रहता है, तथा allahabad high court की जो भर्ती आई हुई है उसके क्लासेस भी मैंने अपने चैनल पे शुरू कर दिया है। जैसे कि जो इंग्लिश की जो क्लास है जिसमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट तथा एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस को का जो वीडियो है वो मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। लेकिन इन सब से जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, हम सभी जो भी अभ्यर्थी हैं, जो लोग भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, जो लोग कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, चाहे वो कांस्टेबल की तैयारी करें या फिर चाहे वो सिविल सर्विसेज की तैयारी करें, हमेशा मन में एक डर रहता है कि अगर मैं सफल नहीं हुआ तो मैं क्या करूँगा। उसके बाद कई बार परिस्थितियाँ आपके हिसाब से नहीं रहती हैं, कभी कोई पारिवारिक समस्या, कभी परिवार का दबाव, कभी रिश्तेदारों का दबाव, कभी ये जो समाज है समाज का दबाव, जैसे कि इतने साल से तैयारी कर रहे हो अब तक नहीं हुआ तुम्हारा सिलेक्शन, लेकिन उनको जो आप दिन रात जाग कर जो मेहनत कर रहे हैं, जो समय में कई लोग एंजॉय कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी को, वो समय को आप अपनी पढ़ाई में लगाकर अपने सपने को पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं। तो ये जो वीडियो है, ये इस, इस वीडियो में हम उसी बात को डिस्कस करेंगे कि एग्ज़ाम की तैयारी के दौरान जो इमोशनल जो स्ट्रगल होता है उनको एड्रेस कैसे करें, उस उनको उनके ऊपर हम कैसे हावी हो जाएं, वो प्रॉब्लम हमारे ऊपर ना हावी हो के हम उन प्रॉब्लम के ऊपर हावी कैसे हों। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे चैलेंजेस क्या-क्या हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं। तो जो सबसे पहला जो प्रॉब्लम है वो है डर। डर लगता है हमें कि कहीं अगर हमारा एग्ज़ाम ना क्लियर हुआ तो जो मैंने पिछले एक साल से तैयारी करी, जो मेरे माँ-बाप के आशाएं हैं, जो मेरा जो लक्ष्य है उसको मैं प्राप्त नहीं कर पाऊँगा, कहीं मेरा एग्ज़ाम नहीं क्लियर हुआ तो। ये डर हर स्टूडेंट के मन में रहता है, चाहे कोई भी हो, चाहे जो सेलेक्टेड कैंडिडेट है, अगर वो कहता है कि मुझे डर नहीं लगता था तो वो सीधे-सीधे तौर पे आपसे झूठ कह रहा है, क्योंकि किसी को नहीं पता होता कि उसका सिलेक्शन इस बार में हो ही जाएगा। कुछ तो उसकी मेहनत होती है और कुछ उसकी किस्मत, जिनका भी सिलेक्शन होता है। मैं ये नहीं कहता दोस्तों कि जिनका सिलेक्शन नहीं होता है वो मेहनत नहीं करते, मेहनत वो भी करते हैं, लेकिन चूँकि सीटें कम हैं और लोग ज़्यादा हैं तो इस वजह से वो लोग बच जाते हैं। तो देखिए, ये जो डर है कि एग्ज़ाम क्लियर नहीं होगा, तो इसको आप एक्सेप्ट करिए। डर एक नॉर्मल ह्यूमन इमोशन है, इससे आप भागिए मत, इसको आप अपना लीजिए, इसको आप समझिए कि हाँ ठीक है डर है। डर क्यों है? डर है कि मैं फेल हो जाऊंगा। अब वो जो फेल होने का जो डर है उसको आप अपने पॉजिटिव एनर्जी में लगाइए। आप उसके वजह से और ज़्यादा मेहनत करेंगे और मेहनत के साथ इस एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे, जिस भी एग्ज़ाम के लिए आप फोकस कर रहे हैं। हो सकता है रातों को जो आपको नींद आ जाती है पढ़ते समय, उस डर के ही कारण आपको नींद ना आए और जो आप मान लीजिए रात को दो घंटा पढ़ते थे तो आप शायद उसको ढाई घंटा तक खींच सकें कि डर लग रहा है आपको। क्यों? क्योंकि आपको डर लग रहा है इस कारणवश। तो आप इसको जो है पॉजिटिव तरीके से देखिए। चलिए, और कौन से प्रॉब्लम है आपको दोस्तों डरना नहीं है कि फेल हो जाऊंगा, ये सबके मन में रहता है कि मैं फेल हो जाऊंगा। दूसरा है कि जेलसी। हम सभी ह्यूमन बीइंग हैं। आप सभी ने थ्री इडियट का पिक्चर भी देखा होगा। वो तीन दोस्त रहते हैं, उसमें से जो दो रहते हैं वो तो लास्ट आते हैं, लेकिन जो तीसरा जो रहता है जिसका रोल आमिर खान ने किया था वो फर्स्ट आ जाता है, रैंचो। तो उस समय और जो दोनों जो दोस्त रहते हैं उनको जलन होती है। तो जलन होता ही होता है, भले कम ज़्यादा अलग बात है। आप ही के साथ तैयारी करने वाला लड़का, आपका रूम पार्टनर, हो सकता है दोनों आपने और उसने एग्ज़ाम दिया, आपने भी वही किताबें पढ़ी, उसी तरीके से तैयारी करी, लेकिन एग्ज़ाम हॉल में आपका दिमाग उस तरीके से स्ट्राइक ना कर पाया हो और आपके दोस्त ने एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लिया। तो उस वक्त दोस्तों मन में ज़रूर एक कोने में एक कसक रह जाती है कि मेरा भी सिलेक्शन हो जाता तो उसका तो हो गया। तो जो दूसरों लोगों के जो सिलेक्शन है उनसे जलन महसूस करना ये बहुत ही नेचुरल बात है, लेकिन अपनी जर्नी पे फोकस करिए। हर व्यक्ति को अपना जीवन अपने तरीके से ही जीना है, तो आप अपनी जर्नी पे फोकस करिए। ठीक है, उसका सिलेक्शन हो गया, कोई बात नहीं। हो सकता है कि कोई व्यक्ति किसी एग्ज़ाम में फेल हो गया तो हो सकता है कि उससे अच्छा एग्ज़ाम उसका इंतज़ार कर रहा हो, उसलिए फेल हुआ हो। मान लीजिए कि आप और आपके दोस्त ने कांस्टेबल के लिए तैयारी करी, आपके दोस्त का सिलेक्शन हो गया कांस्टेबल पे, आपका नहीं हुआ, और उसके बाद अगले साल या अगले दो साल में आपका सिलेक्शन सीधे एसआई के पद पे हो जाता है, क्योंकि आपका आपके दोस्त को तैयारी करने का मौका दोस्तों उतना नहीं मिल पाएगा जितना आपके पास रहेगा।
भले ही वो आपसे दो साल पहले नौकरी में आ गया, लेकिन आप डायरेक्ट एसआई बनेंगे। या फिर मान लीजिए यही हाई कोर्ट की बात करें, अगर आप जूनियर असिस्टेंट के पद पे अभी तैयारी कर रहे हैं, हो सकता है आपका सिलेक्शन अगर ना हो, आर ओ ए आर ओ भी आ रही है, हो सकता है आपका आर ओ ए आर ओ का पोस्ट आपके लिए इंतजार कर रहा हो। तो कहाँ दो हज़ार ग्रेड पे, कहाँ अड़तालीस सौ ग्रेड पे। तो इस बात को अपने दिमाग में बैठाकर आप अपने जर्नी पे फोकस करिए। हर किसी का टाइम अलग होता है दोस्तों, आप लोगों का भी आएगा। अब देखिए जो तीसरा जो पॉइंट है वो क्या है, इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स। अपने आप को इंसान छोटा समझने लगता है दूसरों के कंपैरिजन में, कमज़ोर समझने लगता है, अपने आप पे डाउट करने लगता है कि क्यों, क्या मैं इस लायक हूँ, क्या मैं गवर्नमेंट एग्जाम निकाल पाऊँ, क्या मैं इस कंपटीशन को पास कर पाऊँगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आप दूसरों लोगों के सिलेक्शन को देखकर जो आपके मन में जो अपने ऊपर से जो आपका भरोसा उठने लगता है, उस पर से आप अपना ध्यान हटाते हुए आप अपने स्ट्रांग पॉइंट को देखिए। हो सकता है कोई जीके में अगर स्ट्रांग है तो कोई मैथ में स्ट्रांग होगा, तो आप उस पेपर की तैयारी करिए जहाँ पे मैथ ज़्यादा आता हो। हो सकता है कोई मैथ में स्ट्रांग, कोई जो है मैथ में कमज़ोर है, लेकिन उसकी जो है इंग्लिश और जीके अच्छी है। तो आप अपने स्ट्रांग पॉइंट को ढूंढिए, अपने स्ट्रांग पॉइंट के अकॉर्डिंग तैयारियां करिए। अपने आप को आप दूसरों से कंपेयर कभी मत करिए, क्योंकि देखिए दूसरे, क्या आप और जो दूसरा पर्सन है सामने वाला, क्या एक जैसे आप लोग दिखते हैं? क्या दोनों का जो परिस्थितियां हैं, पारिवारिक हो, सामाजिक हो, दोस्त हो, क्या एक जैसे ही रहे हैं? क्या सुविधाएं उसी प्रकार से मिली हैं? तो आप ये मत सोचा करिए कि सामने वाले ने इतना कुछ कर लिया। आपकी परिस्थितियां अलग हैं तो इस वजह से आपके रास्ते भी अलग होंगे। हो सकता है आपका रास्ता जरा सा लंबा हो, क्योंकि आपने, आपको जीवन में वो सुविधाएं ना मिल पाई हो जो सामने वालों को मिली हो। तो आप अपने यूनिक जो स्ट्रेंथ है आपका, जो ताकत है आपकी, उस पर आप ध्यान दीजिए और खुद पर भरोसा दोस्तों कभी कभी भी आप अपने पर भरोसा मत छोड़िएगा। चौथा जो दोस्तों पॉइंट आता होता आता है रिलेटिव्स का प्रेशर और ताने। देखिए जो समाज है, हम आप जिस समाज में रहते हैं वो समाज का सबसे बड़ा रोल अगर आप देखेंगे तो ज़्यादातर सभी के साथ ऐसा हुआ होगा कि अगर आपके अंदर कोई कमी है तो समाज तुरंत उस पर तुरंत ही उंगली उठा देगा। तो जो सोसाइटी का जो ताना है, जो सोसाइटी का जो प्रेशर है, इतने साल से पढ़ रहे हो अब तक सेलेक्ट नहीं हुआ, जैसे कमेंट को हैंडल करना मुश्किल तो होता है।
लेकिन दोस्तों देखिए, आप ये मान के चला करिए, लोगों का काम है बोलना। आप अपने लक्ष्य पे ध्यान दीजिए। आप ये एक बात याद रखिए कि जिस दिन आप सफल हो जाएंगे, यही लोग, यही सोसाइटी, यही समाज, यही रिलेटिव्स आपके आपके पास फ़ोन करेंगे, आपको बधाइयाँ देंगे। यहाँ तक कि लोग ये भी कहेंगे, जो लोग ये कहते थे कि अरे उसका कुछ नहीं हो सकता, वो लोग कहेंगे कि अरे मैं तो बहुत पहले से जानता था कि उसका तो सिलेक्शन हो ही जाएगा, वो तो बहुत मेहनती था। ठीक है दोस्तों, तो ओवरऑल आपको अपने जर्नी पे ही फोकस रखना है, आपको बस लगे रहना है। हर सफलता का अपना समय होता है। आगे बात करें, जो पांचवा पॉइंट है हमारा, वो है खुद खुद को फेल समझना, फेलियर समझना। अब इसका क्या मतलब है कि सेल्फ डाउट होने लगता है। एक एग्जाम दिया नहीं निकला, दो एग्जाम दिया नहीं निकला, तीन दिया, चार दिया, पांच दिया। अब एक समय ऐसा आता है कि इंसान सोचता है कि अब क्या मैं फॉर्म भरूं कि मत भरूं, मेरा तो कोई भी एग्जाम नहीं क्लियर हो रहा। बार बार के अटेम्प्ट, ठीक है दोस्तों, हर बार आप अटेम्प्ट दे रहे हैं और उसके बाद फिर सफलता नहीं मिल रही है, तो मन में डाउट आ जाता है, क्वेश्चन मार्क आ जाता है कि हो गया मेरा तो मेरा कुछ नहीं हो सकता। तो आपको इस चीज़ से, इस चीज़ पे जो है हावी होना है, अपने मन के ऊपर हावी होना है। ये इस, इस तरह की जब भी चीज़ें आएँ तो आपको ये करना चाहिए कि अपने ध्यान को भटकाना चाहिए। जैसे गाने सुन लीजिए, हल्का सा कुछ टहल लीजिए, किसी से फ़ोन पे बात कर लीजिए, जिससे कि आपका मन इन चीज़ों से भटक जाए। अगर कोई एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुआ तो उससे आप अपने आप को फेलर मत समझिए कि आप फेल हो गए। आप एडिसन की देख सकते हैं, बल्ब के आविष्कार में उसने कितनी बार वो फेल हुआ। यहाँ तक कि कितने आईएएस ऐसे हैं कि जो लोग अपने लास्ट अटेम्प्ट में आके सेलेक्ट हुए हैं, तो क्या आप उनको फेल समझेंगे? आखिर उनका जो लक्ष्य था आईएएस बनना, वो तो बन गए, बन गए ना वो। कई बार ऐसा होता है कि आदमी अपने आखिरी पड़ाव पे आके सफलता प्राप्त कर लेता है। तो अपने आप खुद अपने ऊपर प्रश्न चिन्ह मत लगाइए। समाज लगा रहा है, रिलेटिव्स लगा रहे हैं, तो लगाने दीजिए। आप ये समझिए कि ये सभी चीज़ें आपके लिए एक पॉजिटिव मोटिवेशन है। आपको एक ये लोग कारण दे दे रहे हैं कि आपको तैयारी क्यों करनी है, आपको कुछ अपने जीवन में कुछ हासिल करके दिखाना है। जब भी आप किसी एग्जाम में फेल होते हैं तो आप उसको एक लर्निंग एक्सपीरियंस के तरीके से लीजिए। देखिए होता क्या है, जब भी आप एग्जाम हॉल में जो क्वेश्चंस करते हैं, ज़रूर ऐसा होता है कि जो क्वेश्चंस आपके गलत होते हैं, जब आप आंसर की चेक करते हैं तो वो जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपको, आपके लिए हमेशा के लिए याद हो जाते हैं। तो आप उसको एक लर्निंग एक्सपीरियंस समझिए, क्या गलती हुई, क्या मैं जो हूँ टाइम मैनेजमेंट में कमी रह गई, कौन से टॉपिक में गल, उस पर आप फोकस करके अगली बार जब बैठिए तो उस पर मेहनत करिए और सफलता आपके कदम चूम लेगी दोस्तों। चलिए अगला जो पॉइंट है हमारा छठवां नंबर, वो है ओवर थिंकिंग। एग्जाम में क्या होगा इसका डर, मेरा एग्जाम निकलेगा कि नहीं, एग्जाम के दिन का डर कि पता नहीं कैसा पेपर आएगा या परफॉर्मेंस मेरी कैसी रहेगी, क्या मैं हाँ एग्ज़ाम को कंप्लीट कर पाऊँगा उतने टाइम में, कहीं ऐसा ना हो कि मेरा कोई क्वेश्चन छूट जाए। तो इससे कैसे हम पार करें इस परेशानी को? तो हमेशा पॉजिटिव सोच आ, सोचिए, पॉजिटिव थिंकिंग रखिए, रिलैक्स रखिए अपने आप को। जैसे कि अगर आप चाहें तो सुबह सुबह थोड़ा मेडिटेशन कर सकते हैं आप, पॉजिटिव अफर्मेशन निकाल निकाल के अपने कमरों के दीवार पे आप चिपका सकते हैं, उसको देखिए। जो सफल व्यक्ति हैं उनको सुनिए, उनके तस्वीर आप अपने दीवारों पे चिपका सकते हैं, उनको देख के आपको जो है पॉजिटिव वाइब मिलेगी। एग्जाम के बारे में ज़्यादा सोचना छोड़कर आप अपने प्रिपरेशन पे फोकस करिए, अपने सिलेबस को कंप्लीट करिए कि कमियां कहाँ रह गई थी पिछली बार, मैं वो टॉपिक्स जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर लेता हूँ। बाकी जो एग्जाम हॉल में होना होगा वो तो होगा ही। क्या ज़्यादा सोचने से आपकी तैयारी ज़्यादा हो जाएगी? कभी नहीं। ज़्यादा पढ़ने से आपकी तैयारी ज़्यादा होगी, ना कि ज़्यादा सोचने से। तो ज़्यादा सोचना छोड़कर पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, पॉजिटिव रहिए दोस्तों। अगला पॉइंट है दोस्तों, देखिए जैसे साथ वाले जो होते हैं उनका जो सिलेक्शन हो जाता है, इस पॉइंट को मैंने पहले भी डिस्कस किया, दोबारा मैं एक ओवरव्यू दे देता हूँ। जब आपके दोस्त का सिलेक्शन हो जाता है तो आपके मन में लगता है कि उसका हो गया, मेरा क्यों नहीं हुआ, या फिर आप हो सकता है कि आपके स्वभाव में भी बदलाव आने लगता है। तो देखिए हर किसी की जर्नी अलग होती है, आपका कंपैरिजन सिर्फ आपसे होना चाहिए। मान लीजिए कि आपने SSC का एग्ज़ाम दिया, इस बार जितने नंबर आए, हो सकता है आप मेरिट लिस्ट से बाहर हो गए, तो अगली बार उससे ज़्यादा ही नंबर आने चाहिए, अपने आप आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो आपको कंपैरिजन हमेशा अपने आप से करनी चाहिए। हर छोटी ग्रोथ एक बड़ी अचीवमेंट होती है, बूंद बूंद से घड़ा भरता है दोस्तों। कौवे वाली कहानी आप सभी ने सुनी होगी। अगला है टाइम मैनेजमेंट का प्रेशर, कि इतने ढेर सारे सब्जेक्ट, इंग्लिश, हिंदी, जी के, उसके बाद मैथ, रीजनिंग, इतना बड़ा सिलेबस, तो टाइम मैनेजमेंट का भी प्रेशर रहता है कि टाइम की कमी और ज़्यादा सिलेबस के साथ कैसे बैलेंस करें, या एक कांस्टेंट प्रेशर हमेशा दिमाग में रहता है, अरे यार ये वाले टॉपिक छूट गया, मैथ पढ़ने बैठे तो रीजनिंग छूट गया, रीजनिंग पढ़ने बैठे तो इंग्लिश छूट गया, इंग्लिश पढ़ने बैठे हिंदी छूट गया, तो क्या करें? इसके लिए दोस्तों आप एक रियलिस्टिक प्लान बनाइए। अब रियलिस्टिक प्लान का मतलब क्या हो गया कि जो मैं कह रहा हूँ रियलिस्टिक प्लान, इसका अर्थ ये हो गया कि ऐसा प्लान बनाइए जिसको आप फॉलो कर सकें। ऐसा नहीं कि 24 घंटे में, में से आप जो है 18 घंटे पढ़ने वाला प्लान बना लीजिए, ऐसा कोई नहीं कर सकता है। जो लोग कहते हैं कि मैं 18 घंटे पढ़ता हूँ, आप खुद सोचिए कोई 18 घंटे कैसे पढ़ पाएगा? क्या छः ही घंटे, अगर ठीक है छः घंटे की नींद लिया और उसके बाद क्या उसके ज़िंदगी में कोई और काम नहीं बचा? खाना खाना, रोज़ का जो भी कार्यक्रम होता है उसको करना, बाहर जाना, परिवार में बैठना, क्या कुछ भी काम 18 घंटे पढ़ना मुझे नहीं लगता कि पॉसिबल है। लेकिन ऐसा प्लान बनाइए जैसे कि रोज़ का आप 10 घंटा निकाल लीजिए, 12 घंटा निकाल लीजिए, या फिर अगर आप 4 ही घंटा पढ़ पाते हो 4 घंटा का पहले बनाइए, फिर 4 से को 6 बढ़ाइए, 6 को 8 करिए। अपने आप को आप, आपका जो कंफर्ट जोन है उसको आप हमेशा ढकेलते रहिए। कभी भी अपने जब आप कंफर्ट जोन को फैलाते जाएंगे, ढकेलते जाएंगे, अपने आप आप सफलता की ओर बढ़ते जाएंगे। तो आप एक रियलिस्टिक प्लान बनाइए, ऐसा प्लान बनाइए, स्टडी प्लान जिसको आप फॉलो कर सकें। और डेली, जैसे कि आप डेली, जैसे आज रात को आप सो, सोने गए तो आप ये डिसाइड कर लीजिए कल आपको कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको कंप्लीट कर लेने हैं, तो आप उसको कंप्लीट करिए, चाहे किसी भी हाल में करिए, अपने आप आपका सिलेबस जो है कंप्लीट होता जाएगा। उसके बाद ब्रेक लीजिए पढ़ते समय थोड़ा बहुत। ऐसा नहीं कि एक बार बैठे तो छः घंटा तक पढ़ ही रहे हैं, उसका कोई मतलब ही नहीं है। हो सकता है कि फिर ऐसा समय आ जाता है कि आप पढ़ते तो जाएंगे लेकिन आपके दिमाग में घुसेगा ही नहीं कि आपने पढ़ा। तो ब्रेक्स लीजिए। उसके बाद फिर अपने आप को जो है थोड़ा रिचार्ज करिए अपने माइंड को। तो अगर आपको घूमना अच्छा लगता है, टहलना अच्छा है, तो आधे घंटे के समय निकाल के टहल आइए। दोस्तों में बैठना अच्छा लगता है तो 10 मिनट 15 मिनट दोस्तों से बात कर लीजिए, या फिर आ, जाके उनके साथ बैठ भी सकते हैं पार्क वगैरह में। उससे आपकी पढ़ाई इतनी ज़्यादा नुकसान नहीं होगी। लेकिन हाँ, अगर आप बिल्कुल सिर्फ दोस्तों के साथ बैठना ही स्टार्ट कर देंगे, पढ़ाई नहीं करेंगे, तो ज़रूर आपकी ज़िंदगी तबाह हो जाएगी। क्योंकि देखिए, जब आप असफल होते हैं तो धीरे-धीरे करके सभी लोग आपको छोड़ के चले जाते हैं। ये बात हमेशा याद रखिएगा। चलिए आगे बात करें कुछ एडिशनल टिप्स, जैसे कि डेली आप पॉजिटिव अफर्मेशन, हर दिन अपने आप को याद दिलाइए कि आप कैपेबल हैं, आप अपना बेस्ट देंगे, किसी भी हाल में आप अपना बेस्ट देंगे, आप सक्षम हैं कि आप सफलता पा सकते हैं। और अपने फिजिकल हेल्थ का ज़रूर दोस्तों ध्यान रखिए हमेशा, क्योंकि आपका जो शरीर है, आपका जो स्वास्थ्य है, आपका जो हेल्थ है, उससे बड़ा कुछ भी नहीं है। प्रॉपर डाइट लीजिए, प्रॉपर नींद लीजिए और तैयारी में जुट जाइए। उसके बाद कभी-कभी जब मन में घबराहट हो, हो तो जो जिन भी लोगों पे आपको भरोसा है, जो आपके अच्छे मित्र हैं, या आपकी जिससे बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, उन लोगों के साथ कनेक्ट रहिए। जो लोग आपको मोटिवेट करते हैं उनसे रेगुलर कांटेक्ट में रहिए। और जो लोग आपको क्रिटिसाइज करते हैं, जो निगेटिव लोग हैं कि अरे उसका तो नहीं होगा, अरे कुछ नहीं उखाड़ पाएंगे ज़िंदगी में वो, उन लोगों से दूर रहिए। अभी मैं आपको बताऊं, मेरे जानने में कई लोग ऐसे हैं कि जो लोग, जिनको लोग सोचते थे कि ये ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाएंगे, लेकिन वो अच्छे अच्छे पदों पे हैं, समीक्षा अधिकारी हैं, कोई पीसीएस है, कोई एसआई है, कोई एसएससी सीजीएल के थ्रू जो है एक्साइज इंस्पेक्टर बन चुका है। तो आपको अपने ऊपर फोकस रखना है, सोसाइटी को छोड़कर एक साल के लिए अपने आप पे ध्यान दीजिए। आप ही जल्दी नौकरी पानी है तो allahabad high court की जो भर्ती आई हुई है, ये ज्वाइनिंग बहुत जल्दी देती है दोस्तों, तो इस पर ध्यान दीजिए। बाकी और मैं बोलूँ तो आप बैकअप प्लान लेकर भी चल सकते हैं। मान लीजिए अगर आप चाहते हैं कि आप पीसीएस बनना चाहते हैं, लेकिन आपकी आर्थिक और पारिवारिक स्थिति उस तरीके से नहीं है, तो आप पहले तैयारी करते रहिए पीसीएस की, लेकिन जो छोटे पोस्ट रहते हैं जैसे कि जूनियर असिस्टेंट का हुआ या लोअर पीसीएस का हुआ, इन सबको भी ट्राई कर करते रहिए। तो उससे क्या होगा, यदि आप इन सब आ, पोस्टों पे सेलेक्ट हो जाएंगे तो आप सबसे बड़ी बात कि आप आर्थिक रूप से ही इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, आपको किसी से पैसे मांगने की ज़रूरत नहीं रहेगी, आप किसी के लिए लाइबिलिटी नहीं रहेंगे, बल्कि आप एसेट हो जाएंगे अपने घर वालों के लिए। तो एक बैकअप प्लान भी दिमाग में अपने लेके चलिए। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। आप अपने ज़िंदगी के एक्सपीरियंस भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करिएगा अपने उन दोस्तों को जो कि घबरा जाते हैं एग्ज़ाम प्रेशर को देखते हुए, जिससे कि उनको भी मोटिवेशन मिल सके। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद एंड स्टे ट्यून्ड।